हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए सेशन में। और ये सेशन computer का है और ये चैप्टर नंबर आपका सिक्स होगा computer में। और इससे पहले ऑलरेडी फाइव चैप्टर अपलोड कर दिए गए हैं, आप चाहे तो जाके प्लेलिस्ट में दिया गया, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन है computer software, क्योंकि आज के डेट में सारा कुछ समझिए, जो भी आप मोबाइल यूज कर रहे हैं या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आप डिवाइस यूज कर रहे हैं, सारे कहीं ना कहीं ये computer software की वजह से ही ऑपरेट हो रहा है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर हो जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और ऐसे भी आपको इसके बारे में थोड़ा नॉलेज होना चाहिए। तो चलिए इसको शुरू करते हैं इस चैप्टर को। इसमें मोर देन फिफ्टी क्वेश्चन है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और प्रीवियस ईयर में जैसे आप फर्स्ट क्वेश्चन से देख देख सकते हैं, सारे पूछे गए, किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। जनरली यहाँ पे बैंक का दिया गया है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे एग्जाम में ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो computer software स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए पसंद आता है तो, और अगर लगता है कि ये सेशन यूज़फुल है तो जितने भी आप लोग के फ्रेंड सर्कल में उनको शेयर कीजिए, उनको भी मदद हो जाए। जितना आप शेयर कीजिएगा उतना ही अच्छा रहेगा आपके लिए भी और उनके लिए जो इस तरह के पढ़ाई से पढ़ाई कर रहे हैं। तो इस computer software में जो पहला प्रश्न है आपका वो है term use to describe the intangible instruction that tell the computer what to do. Computer को क्या करना है, उस टेंजिबल इंस्ट्रक्शन को क्या हम लोग बोलेंगे, तो उसी को तो बोला जाता है सॉफ्टवेयर। ध्यान रखिएगा, पता होना चाहिए आपको सॉफ्टवेयर किसको बोलते हैं। और लास्ट सेशन में हाईलाइटर नहीं यूज हुआ था, चलिए इस बार आ, आप लोग को डिमांड है कि हाईलाइटर यूज करके बताया जाए आंसर, तो ठीक है इसको हम लोग यूज करेंगे, अच्छा दिखता भी है ये डिस्प्ले पे। तो चलिए इसका सॉफ्टवेयर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है software refer to. Software refer to क्या होगा बताइए, सोचिए लीजिए, देखिए ऑप्शन अच्छे से, जिसका सही जवाब होगा। सॉफ्टवेयर क्या है, एक तरह का क्या है, प्रोग्राम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a software. इनमें से सॉफ्टवेयर कौन सा है बताना है। तो देखिए कीबोर्ड है नहीं, ये तो हार्डवेयर हो गया। इंटरनेट एक्सप्लोरर है, हाँ हो सकता है। स्कैनर हार्डवेयर है, नहीं होगा। माउस नहीं, ये सब हार्डवेयर है। तो आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर जो कि ये आ, आ, एक तरह का क्या है, ब्राउज़र है, ध्यान रखिएगा ब्राउज़र है, और ये माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का है।
जो कि एट प्रेजेंट शायद से ये यूज नहीं हो रहा है विंडोज़, आई थिंक एज यूज हो रहा है विंडोज़ में। तो बहुत सारे लोग, सभी लोग वाकिफ हो गए इंटरनेट एक्सप्लोरर से। और आज के डेट में जनरली क्या होता है, ब्राउजर में यूज में क्रोम यूज होता है विंडोज़ डिवाइसेस के लिए, और एक, एक सफारी बोल के आता है, सफारी ये भी आ, क्या है, ब्राउज़र है एक तरह से। तो ये यूज होता है जनरली आईओएस डिवाइस में, ध्यान रखिएगा। आईओएस यानी कि जो मैकबुक, एप्पल का आईफोन, ये सब जो डिवाइस आता है उसमें आपको इनबिल्ट सफारी मिलेगा। जनरली माइक्रोसॉफ्ट में पहले एक्सप्लोरर आता था और नॉर्मल में एक और है मोजिला फायरफॉक्स, ध्यान रखिएगा। सारे नाम इसलिए बता दे रहा हूँ कि नॉर्मल क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है कि इनमें से पूछेगा कि आपका ब्राउजर कौन सा है, तो फायरफॉक्स, मोजिला फायरफॉक्स भी क्या है, एक तरह का ब्राउजर है। और सबसे पॉपुलर अभी जो है वो क्रोम है, आपको हर जगह दिख जाएगा। ये क्रोम जो है वो आपका गूगल का है, ध्यान रखिएगा। काफ़ी कुछ हो गया इस क्वेश्चन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें पूछा गया आपसे the primary purpose of software is to turn data into, data को किसमें कन्वर्ट या टर्न करने में मदद करता है, प्राइमरी पर्पस सॉफ्टवेयर का क्या है, ये पूछा आपका। तो चलिए बताइए प्राइमरी पर्पस क्या है सॉफ्टवेयर का, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करना। नेक्स्ट है, और ये क्वेश्चन देखिए कितना आरबीआई ग्रेड बी जो कि काफ़ी अच्छा एग्जाम माना जाता है, उसमें पूछा गया, ज़्यादा पहले का नहीं है, 2014 में पूछा गया है। अब पूछा है computer software इज, क्या है computer software बताइए, हम लोग जो पढ़ रहे हैं सॉफ्टवेयर के बारे में क्या है, तो ये कुछ नहीं है, एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है। बहुत सारे इंस्ट्रक्शन एक साथ हैं, बहुत सारे इंस्ट्रक्शन को मिलके क्या बोल रहा है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, उसी को हम लोग बोल रहे हैं क्या, सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट है आपका the step steps and task needed to process data such as responses to question और क्लिकिंग आइकन और कॉल्ड। तो क्या होगा बताइए, step task needed to process data such as responses to question और क्लिकिंग एन आइकन और कॉल्ड, इसको क्या बोलेंगे, इसका सही जवाब होगा इंस्ट्रक्शन, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका the two broad categories of software, sorry broad category, मतलब जनरली सॉफ्टवेयर दो पार्ट में डिवाइड होता है, सॉफ्टवेयर कौन कौन सा होगा तो वो पूछा आपसे, तो इसका सही जवाब होगा आपका एक होगा सिस्टम सॉफ्टवेयर, सिस्टम सॉफ्टवेयर और दूसरा होगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो देखिए एप्लीकेशन सिस्टम सॉफ्टवेयर मतलब एक तरह से जैसे कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, एक सेकंड, ओएस होता है, ओएस मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम।
जो computer को चलाने के लिए यूज हो, ये हो गया सिस्टम सॉफ्टवेयर। इससे आपको कोई मतलब नहीं है। ओएस, ओएस का काम है कि वो इंटरफेस प्रोवाइड करना, और इस पे, इस इंटरफेस पे आप अगर कोई प्रोग्राम इंस्टॉल करें अलग से एप्लीकेशन, जैसे ये ब्राउजर इंस्टॉल करें, क्रोम इंस्टॉल करें, तो ये क्रोम किसमें जाएगा, तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में जाएगा। जैसे आपको ऑप्शन दे देगा चार, चलिए क्वेश्चन बताते हैं। आ, हम्म, ठीक है, इसमें एक क्वेश्चन आपसे इसको क्लियर करके ठीक से बताता हूँ आपको। चलिए एक क्वेश्चन है आपका कि which of the following is is a system software. तो यहाँ पे दे दिया आपका क्रोम, फिर एक और चार ऑप्शन ले लेते हैं। ए में दे दिया क्रोम, बी में दे दिया आपका आ, कोई भी ले लेते हैं, जैसे टाइपिंग मास्टर, ये भी एक तरह का सॉफ्टवेयर है। फिर सी में ले लेते हैं मैक ओएस, फिर डी में ले लेते हैं, क्या ले लें, पेंट ले लेते हैं। चलिए ये भी एक तरह से। अब इसमें पूछेगा आपसे, चार ऑप्शन जो दिए गए यहाँ पे, आपसे पूछेगा which of the following is is application sorry system software. तो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है, जो सिस्टम के रन करे। तो पेंट क्या है, एक तरह से हम लोग एज एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं, टाइपिंग मास्टर भी एज एप्लीकेशन अलग से इंस्टॉल करके बना क्रोम। तो यहाँ पे मैक ओएस क्या है, मैक का ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये क्या हो जाएगा आपका सिस्टम सिस्टम सॉफ्टवेयर हो जाएगा। वैसा सॉफ्टवेयर जो सिस्टम यानी computer, लैपटॉप या मोबाइल को ही चलाने में, जैसे एंड्रॉयड क्या है, एंड्रॉयड बेसिकली क्या है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, लेकिन उसमें बहुत सारा एप्लीकेशन है जो अलग से हम लोग इंस्टॉल करते हैं। जनरली क्या एंड्रॉयड एक ओएस है, तो ये सिस्टम सॉफ्टवेयर हो गया। वैसा आ, वैसा सॉफ्टवेयर जो सिस्टम को चलाने में यूज हो उसे सिस्टम बोलते हैं, और उस सिस्टम पे हम लोग कुछ अलग से इंस्टॉल करके यूज करते हैं कोई भी एप्लीकेशन, वो हो गया एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। वापस आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे, सिस्टम सॉफ्टवेयर। देखिए आगे आ जाएगा आपका, किसको बोलते हैं, क्या फंक्शन है उसका। देखिए तो क्या करता है ये, helps to helps helps the computer manage internal resources. Internally computer कैसे वर्क करेगा, ये सारा कुछ किस पे डिपेंड करता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the program design to govern the computer hardware system is called. The program design, वो प्रोग्राम जो डिजाइन किया गया है सिस्टम को गवर्न करने के लिए, चलाने के लिए, computer hardware system is called. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिस्टम सॉफ्टवेयर। देखिए सिस्टम सॉफ्टवेयर तरह जो computer है, हार्डवेयर है, बिना सिस्टम सॉफ्टवेयर के हार्डवेयर जैसे मॉनिटर हो गया, सीपीयू हो गया, सब बेकार है मदरबोर्ड, जब तक उसमें सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं होगा सिस्टम सॉफ्टवेयर।
अब है क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें बोला है collection of various programs that helps to control your computer. वैसा कलेक्शन बहुत सारे प्रोग्राम का जो computer को कंट्रोल करता है, तो उसका सही जवाब होगा सिस्टम सॉफ्टवेयर। अब उम्मीद है आपको सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में डिफरेंस समझ में आया होगा। और ये क्वेश्चन भी देखिए इसमें क्लर्क 2015 में पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट है। और ये तो बहुत सारे एग्जाम पूछा गया। चलिए देख लेते हैं क्या है। This, uh, this type of software works with end user, application software and computer hardware to handle the majority of technical details. तो ऐसे सॉफ्टवेयर को हम लोग क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम लोग सिस्टम सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट है it is the set of programs that enables your computer hardware device and application software to work together. देखिए क्या बोल रहा है, it is set of, क्या है, सेट ऑफ प्रोग्राम है, ठीक है। वो क्या कर रहा है, इनेबल कर रहा है computer हार्डवेयर को device and application software to work together. दोनों हार्डवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में एक तरह से इंटरफेस प्रोवाइड कर रहा है, तो इसका सही जवाब होगा सिस्टम सॉफ्टवेयर। अब तो क्लियर होगा, इतना तो मैं उम्मीद कर सकता हूँ। नेक्स्ट आपका फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में दिया गया है, क्या पूछ रहा है इसमें देखिए, is an software that helps a computer control to operate efficiently to keep track of data. तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम। देखिए ये भी क्या ऑपरेटिंग सिस्टम एक तरह का सिस्टम सॉफ्टवेयर है। Operating system is a software that helps, वो क्या मदद कर रहा है, computer control to operate efficiently and keep track data. कुछ भी काम करने में भी हेल्प कर रहा है और साथ में डेटा को आ, एक तरह से उसका रिकॉर्ड रख रहा है। नेक्स्ट है computer can not boot if does not have the, computer boot नहीं करेगा, उसके पास क्या नहीं रहेगा तो computer बूट नहीं करेगा। तो सिंपल सी बात है, जब ऑपरेटिंग सिस्टम ही नहीं रहेगा, उसका सिस्टम सॉफ्टवेयर ही नहीं रहेगा, तो किस तरह से वो बूट, बूट यानी कि स्टार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसमें पूछा आपका फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्मेट में है, the tells the computer how to use component. वो computer को बताएगा कि सारे जो कनेक्टेड कंपोनेंट है उसको कैसे यूज करना है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्लास है, इस पे क्वेश्चन आपको एकदम हंड्रेड परसेंट रहेगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि सारा खेल जो है डिजिटल माध्यम का ये सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का ही है। आप मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा, मतलब सुन पा रहे हैं, इस वीडियो को देख पा रहे हैं, तो just because of system software and application software. बहुत सारे मेरे साइड से भी सॉफ्टवेयर का यूज किया जा रहा है, और जैसे आप यूट्यूब पे इसको देख रहे हैं तो भी क्या है, एक यूट्यूब इंस्टॉल किए हो तो भी एक तरह से क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है।
और मैं जिस डिवाइस का यूज करके बता रहा हूँ उसमें भी ये आपका, आ, आ, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का यूज आ रहा है। तो इस सेशन को पूरा देखिए, तभी आपको अच्छा से नॉलेज इन्हेंस होगा। फिर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, अब ऑपरेटिंग सिस्टम इतने से देख रहे थे तो ऑपरेटिंग सिस्टम है क्या, तो वो एक तरह का क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फिल इन द ब्लैंक्स बताना है। Manual tells you to how to use software program, तो क्या बताएगा कि, कि कैसे सॉफ्टवेयर का यूज करना है। तो प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग बताएगा, मैनुअल है, प्रोग्रामिंग मैनुअल बताएगा how to use a software in software program, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है what does the acronym of BIOS, एक बायोस सुने होंगे आप लोग, तो बायोस ये कंप्यूटर वाला है, तो बायोस का फुल फॉर्म पूछा है जनरली, सिंपली आपसे, तो इसका सही जवाब होगा basic input output system. Next question है, फिल इन द ब्लैंक्स करना है, पूछा है include boot firmware and power management, तो इसका सही जवाब होगा क्या करता है BIOS, boot firmware and power management का काम करता है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Next, in order for a peripheral to operate correctly, मतलब पेरिफेरल मतलब जो एक कंप्यूटर से बहुत सारे डिवाइस जो कनेक्ट हैं, जैसे कि माउस कनेक्ट है, कीबोर्ड कनेक्ट है, इसके अलावा भी बहुत सारे स्पीकर कनेक्ट है, प्रिंटर कनेक्ट है, तो ये सारे पेरिफेरल डिवाइसेस हैं। Operate correctly it is must be install, तो उसमें क्या होना चाहिए तभी वो प्रॉपर वर्क करेगा, तो इसका सही जवाब है डिवाइस ड्राइवर। तो देखिए ये आप लोग बहुत बार फेस किए होंगे जो जिनके पास भी लैपटॉप कंप्यूटर है, तो क्या होता है कुछ डिवाइस हम लोग कनेक्ट करते हैं तो वो प्रॉपर ऑपरेट नहीं होता है, तो उसके बाद क्या होता है उसका डिवाइस ड्राइवर को हम लोग अपडेट करते हैं, तो जो लेटेस्ट अपडेट रहता है तो सपोर्ट करता है, उसके बाद फिर वो क्या होता है डिवाइस प्रॉपरली वर्क करने लगता है। तो ध्यान रखिएगा पेरिफेरल डिवाइस को ऑपरेट करने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर चाहिए, तो उसको बोलते हैं ये जस्ट लाइक एक डिवाइस ड्राइवर क्या है, एक software set of set of instruction है, प्रोग्राम है जो कि हेल्प करता है हार्डवेयर को सॉफ्टवेयर के थ्रू इंटरेक्ट करने में एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है। Next, which of the following is a system software. अब देखिए आगे क्वेश्चन, इसमें से आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन सा है बताना है आपको। देखिए सोचिए, डेटाबेस और प्रोग्राम, वर्ड प्रोसेसर, स्प्रेडशीट या अभी जस्ट पढ़े हम लोग डिवाइस ड्राइवर। तो ये क्या हो गया आपका एक तरह का सिस्टम सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट है आपका फिल इन द ब्लैंक्स करना है, क्या बोल रहा है, helps to converting programming language to machine language.
तो इसका सही जवाब होगा लैंग्वेज ट्रांसलेटर। लैंग्वेज ट्रांसलेटर क्या करता है? कन्वर्ट करता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को किसमें? मशीन लैंग्वेज में। अब देखिए लिंकर क्या होता है, क्वेश्चन पूछा गया है बहुत सारे एग्जाम में, तो मेंशन नहीं किया गया, बट ये इंपॉर्टेंट है।
पूछा गया बहुत सारे एग्जाम में मेंशन नहीं किया गया, बट ये इम्पोर्टेंट है।
लिंकर क्या है?
लिंकर क्या है?
तो लिंकर, ध्यान रखिएगा, ट्वेंटी थ्री, हाँ, चलिए ये आंसर ये हो जाएगा आपका।
लिंकर ध्यान रखिएगा, ट्वेंटी थ्री का आंसर ये हो जाएगा आपका। लिंकर क्या है?
लिंकर क्या है?
लिंकर क्या करता है?
लिंकर क्या करता है? Links the program with other program needed for its execution.
Program with other program needed.
ये लिंकर क्या करता है, एक प्रोग्राम को, जैसे मान लीजिए ए प्रोग्राम है, बी प्रोग्राम है, अब इसको ऐसा सिचुएशन है कि दोनों को एग्जीक्यूट करना है, तो ये दोनों को लिंकर क्या करेगा, लिंकर करेगा, लिंक कर देगा, मतलब जोड़ देगा एक तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है आपका 24, इसमें पूछा है the main purpose of is to resolve reference among files. Main किसका, क्या, किसका मेन पर्पस है रिजॉल्व करना रेफरेंसेस अमंग फाइल्स? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लिंकर। लिंकर का काम क्या है? रिजॉल्व करना। नेक्स्ट है which of the following system software reside in main memory always. कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर हमेशा मेन मेमोरी में रहता है, बताइए। तो इसका सही जवाब होगा आपका लोडर। लोडर क्या है? हमेशा मेन मेमोरी में रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 26, a kind of system software which is responsible for loading and relocating. वो सिस्टम सॉफ्टवेयर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है किसका? Loading and locating of the executable program in the main memory. जो भी एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम है, मतलब जो प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो सकता है उसको मेन मेमोरी में लोड और रिलोकेट करने का काम करता है, उसको क्या बोलते हैं? सोचिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, ध्यान रखिएगा। जिनका बैकग्राउंड इस फील्ड से होगा उनको बहुत अच्छे से पता होगा। तो इसको सिंपल सा कुछ नहीं, जो लोड करेगा लोडर बोलेंगे उसको, ध्यान रखिएगा। रिलोकेटिंग और लोडिंग का काम लोडर के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 27, इसमें पूछा है आपसे specialised program that allow user to utilize in a specific application is classified as. तो इसका सही जवाब होगा आपका एप्लीकेशन प्रोग्राम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, इसमें पूछ रहा है आपसे फिल इन द ब्लैंक्स है, भरना है आपको। तो चलिए देखते हैं इसका क्या होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका application, sorry application software is a software which is use to particular task. तो कोई भी काम करने के लिए पार्टिकुलर, जैसे कि, अ, मान लीजिए आपको वीडियो एडिट करना है, अ, या फिर, अ, अ, या आपको कोई पेंट बनाना है या डिजाइन बनाना, तो उसके लिए हम लोग अलग से एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे। तो वही चीज़ हो गया, पार्टिकुलर टास्क करने के लिए क्या करेंगे, तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का यूज करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। इसमें पूछा गया आपसे software designed for a specific purpose, कोई भी एक सॉफ्टवेयर बनाया गया स्पेसिफिक पर्पस के लिए, application such as pay calculation, processing, examination result, it is are known as, तो उसको क्या बोलेंगे? सिंपल सा है, पहले ही बता चुका हूँ स्टार्टिंग में ही, उसको एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बोलेंगे। फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है क्या, देखिए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है, जिसका सही जवाब होगा आपका, ध्यान से देखिएगा, perform specific task for a, uh, computer user. Next question है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर पसंद आ रहा है तो, एक क्लिक करने में कोई ये इशू नहीं है। और चैनल पे नए हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब करना मत भूले। इस चैनल के माध्यम से आपको जेपीएससी, जेएसएससी और, अ, बीपीएससी का भी कुछ कुछ पार्ट मटेरियल revision के लिए आपको उपलब्ध कराया जाएगा और बहुत सारे मटेरियल ऑलरेडी उपलब्ध है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, आपको बहुत हेल्प होगा इस चैनल के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the software that is use to create text based document are referred as. कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर जो क्रिएट करता है टेक्स्ट, मतलब सिर्फ उसमें लिखने वाला काम होगा, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग? उसको हम लोग बोलेंगे वर्ड प्रोसेसर। नेक्स्ट है, which of the following general purpose software, general purpose software allow you to, you to do mathematical और फाइनेंशियल कैलकुलेशन। तो इसका सही जवाब होगा स्प्रेडशीट प्रोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, spreadsheet software is used, spreadsheet software का यूज किसके लिए करते हैं? तो इसका सही जवाब होगा आपका सारे, यानी कि ऑल ऑफ the above. क्या क्या काम करता है? To keep simple company account, calculate employ commission, uh, payment, a simple stock control system. ये सारे काम के लिए स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर का जो होता है, तो आंसर हो जाएगा आपका all of the above. Next है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। इसमें पूछा है which software is use to create presentation to show to customer to staff member. इसका सही जवाब होगा, अ, प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट है database software is use to, database software किसके लिए यूज होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा इसको। तो इसका सही जवाब होगा कीप कस्टमर रिकॉर्ड, ये थर्ड नंबर अब हो जाएगा आपका।
नेक्स्ट है DTP is tool for graphic designer and non designer to create visual communication for professional. DTP stand simple सा है, डीटीपी के बारे में पूछा है कि डीटीपी का फुल फॉर्म की होता क्या है, ये होगा आपका डेस्कटॉप पब्लिशिंग। नेक्स्ट है आपका Corel Ventura, Corel Ventura Illustrator are the example of, ये क्या है, किसका एग्जांपल है? ये एक तरह का सॉफ्टवेयर है, तो पूछ रहा है आपका किसका एग्जांपल है, तो सही जवाब होगा डीटीपी, डीटीपी का। डीटीपी यानी कि डेस्कटॉप पब्लिशिंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 38 नंबर, इसमें आपसे डायरेक्ट एक्स इज पूछा है कि डायरेक्ट एक्स क्या है, और ये अच्छा क्वेश्चन है, आरबीआई में पूछा गया क्वेश्चन है, तो ध्यान रखिएगा। इसका सही जवाब होगा software that drives graphic software. वैसा सॉफ्टवेयर जो ड्राइव ग्राफिक सॉफ्टवेयर को ड्राइव करता है, मतलब चलाता है, उसको हम लोग बोलेंगे डायरेक्ट एक्स। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा इसमें। फिर अभी among the following is not an example of system software. देखिए फिर से आ गया क्वेश्चन कि इसमें से सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम देखिए है, सिस्टम डिबगर भी है और सॉफ्टवेयर ड्राइवर भी है। एडोब फोटोशॉप क्या है, एक तरह का एप्लीकेशन है, इसमें हम लोग क्या है इमेज एडिटिंग का काम करते हैं, तो ये एक तरह से आ, क्या है, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। और आपसे पूछा क्या गया है यहाँ से सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में, तो ध्यान रखिएगा कि एडोब फोटोशॉप क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट है which application, application software used for a special purpose, तो इसका सही जवाब होगा स्पेशल पर्पस के लिए स्पेशल पर्पस सॉफ्टवेयर यूज करेंगे। नेक्स्ट है which type of software is used in organisation to keep track of products in stocks. किस तरह का सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, जैसे आप मान लीजिए कि बिग बाजार में या फिर रिलायंस स्टोर या कोई भी किसी तरह का बड़ा स्टोर में जाते हैं, तो उनको कैसे पता चलेगा कि कौन सा सामान अभी स्टॉक में है नहीं है। ऐसा थोड़ी है कि वो चेक करते आएंगे मैनुअल, तो ये सारा एक सॉफ्टवेयर के तरीके से मैनेज होता है। तो आपको बताना है कि किस तरह का सॉफ्टवेयर होता है। तो इसका देखिए सही जवाब होगा इन्वेंट्री मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर। उसमें क्या होता है कि जैसे ही आपका, जैसे आप बिलिंग कराते हैं तो बिलिंग पे जैसे ही स्कैन करेगा तो वहाँ पे सिस्टम में अपडेट होते रहता है। मान लीजिए कि 10 आइटम बचा हुआ है, तो जैसे ही आप एक परचेज कीजिएगा तो यहाँ से ये डिटेक्ट हो गया 9, और एक थ्रेशोल्ड रहता है जिसपे क्या होता है कि मान लीजिए कि टोटल प्रोडक्ट 500 है कोई भी आइटम, और उसमें 100 पे अलर्ट, क्योंकि डिमांड अगर पहले से वो अलर्ट नहीं दिया गया, मतलब कहने का मतलब 500 है, तो जैसे ही 400 सेल हो जाएगा 100 लेफ्ट बचेगा, तो यहाँ पे एक अलर्ट जनरेट हो जाता है सिस्टम को, और डायरेक्ट वो ऑर्डर के लिए नेक्स्ट ऑर्डर के लिए, मतलब कि वो सामान मंगवाने के लिए वहाँ पे एक, एक तरह से नोटिफिकेशन क्रिएट कर देता है। तो ऐसे तो बहुत कुछ है इस इन्वेंट्री मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर में, मैं एक सिंपल सा समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो उसके वजह से क्या होगा कि देखिए जैसे शॉप अलर्ट होगा, जैसे जैसे सेल होगा सौ का, तो उससे उससे पहले वो क्या होगा, आपका माल वो आ जाएगा, कोई भी आइटम रहा तो। तो ये इन्वेंट्री मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर होता है। जनरली आप दवाई दुकान में भी जाइएगा तो इसी तरह, क्योंकि वो एक एक पैकेट नहीं चेक करते रहेंगे कि कितना मेरा दवाई बचा हुआ है, कौन सा बिका है। तो इसी के लिए यूज होता है इन्वेंट्री मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर का। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 42, इसमें पूछ रहा गया है आपसे, a software program that adds functionality to your computer और help your computer perform better. वो ऐसा सॉफ्टवेयर जो computer को और मतलब बेटर परफॉर्म करने के लिए हेल्प करता है, तो उसको क्या बोलते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा इसमें। उसको बोलते हैं यूटिलिटी प्रोग्राम। नेक्स्ट है question number 43, which of the following technique can be used to store a large number of files in a small amount of storage space? Simple सा क्वेश्चन पूछ रहा है, छोटा सा स्पेस है, वहां पे लार्ज नंबर ऑफ फाइल्स, बहुत सारे फाइल्स को स्टोर करना है, तो क्या यूज करेंगे हम लोग? अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। तो इसका सही जवाब होगा फाइल कंप्रेशन। देखे होंगे आप लोग, आ, एक तरह से आ, जिप कर देते हैं, जिप फिर होता है अनजिप, तो बड़ा फाइल को कंप्रेस करके हम लोग इसमें यूज करते हैं, तो उसको बोलते हैं फाइल कंप्रेशन। नेक्स्ट है what type of software create a smaller file that is faster to transfer over the internet. वैसा सॉफ्टवेयर जो स्मॉलर फाइल क्रिएट करता है, जो हेल्पफुल होता है ट्रांसफर करने के लिए, तो उसको बोलते हैं कंप्रेशन। कंप्रेस कर देगा। जैसे ये मान लीजिए कि चार एम बी का फाइल है, उसको एक एम बी या दो एम बी करके कर देगा कंप्रेस, मतलब जिप कर देगा। बाद में फिर रिसीवर के साइड वो क्या होगा, अनजिप करके सेम डेटा आपका सेम एक्सट्रैक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, इसमें है क्या पूछा है आपसे, fill in the blank is a window utility program that locates, वैसा यूटिलिटी प्रोग्राम क्या करता है, लोकेट करता है, eliminate unnecessary fragments and rearrange files and unused to disk space to optimize operation. मतलब कि जैसे कि देखिए मान लीजिए कि ये आपका स्टोरेज है, कुछ डेटा यहाँ है, कुछ इस तरह फ्रैगमेंट में बचा हुआ है, कुछ यहाँ से डिलीट हो गया है, तो ये सारे को मैनेज करने के लिए क्या होता है, एक प्रोग्राम यूज होता है, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, तो इसका सही जवाब होगा डिस्क डिफ्रैगमेंटर। ये क्या करता है कि जैसे देखिए मान लीजिए कि ये चार एम बी का स्पेस है, फिर चार एम बी का स्पेस है, तो यहाँ पे स्टोरेज में इसमें मान लीजिए कि इसमें तीन एम बी स्टोर हुआ, इसमें दो एम बी स्टोर हुआ, लेकिन अगर हमको फिर से चार एम बी का स्टोर करना है या तीन एम बी का भी है तो यहाँ तो दो है और यहाँ एक है, तो ना यहाँ स्टोर होगा ना। तो डिफ्रैगमेंटर क्या करता है, इसको रीअसेंबल करके और ये जो खाली स्पेस है उसको अरेंज कर देता है। तो अगर तीन एम बी का फिर से फाइल आए तो इसी स्पेस पे वो आ, क्या होगा, एक तरह से स्टोर हो जाएगा। तो ये क्या करता है, मैनेजमेंट का काम करता है। जो भी डेटा या एक तरह से जनरल आप लोग समझिए कि जैसे कि आपका रूम है, रूम में आप लोग बहुत सारे सामान रखे हुए हैं, तो अगर मान लीजिए कि इस सामान को बिखरा कर रख दीजिए तो पूरा रूम क्या होगा, भरा हुआ, वही इसको अरेंज कर दिया प्रॉपर तो स्पेस खाली हो जाएगा। यही काम computer के लैंग्वेज में डिफ्रैगमेंटर बोलते हैं, जो कि computer मेमोरी में होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 46, इसमें पूछा गया आपका when files are broken up into small parts on a disk they are said to be. जब कोई भी फाइल छोटे छोटे टुकड़े में बढ़ जाता है on a disk they are said to be, तो उसको क्या हम लोग कहेंगे, उसको बोलेंगे फ्रेगमेंटेड। फ्रेगमेंट का मतलब ही होता है टुकड़ा टुकड़ा होना। नेक्स्ट है it can make a copies of all information stored on a disk और either restore the entire disk. इसका सही जवाब होगा बैकअप सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट है व्हाट इज बैकअप। अब लोग बहुत सारा बहुत बहुत बार सुनते हैं बैकअप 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 होता क्या है, सोचिए ये क्या होता है। Copy to save a data from original source to other destination. मतलब कि जैसे मान लीजिए कोई एक डॉक्यूमेंट आप क्रिएट किए, आपका computer है या ये, ये किसी तरह से फिजिकली या इंटरनली लॉस हो जाता है, मान लीजिए हैक हो गया या फिर डेटा क्रैश हो गया या फिर अगर फिजिकली या जल गया तो आपका वो डेटा तो चला गया। तो उस केस में क्या होता है, बैकअप क्या करता है, copy and save, same data का एक कॉपी बना लेता है और वो कहीं और डेस्टिनेशन, मतलब कि अभी मान लीजिए क्लाउड, क्लाउड का कंसेप्ट है, जैसे कि मान लीजिए ये वीडियो ही मैं बना रहा हूँ, तो ये वीडियो अभी क्या है मेरे डिवाइस पे है, अगर मान लीजिए डिवाइस में कुछ प्रॉब्लम होता है तो ये तो डेटा लॉस हो जाएगा, लेकिन मैं इसको क्या करूँगा ऑनलाइन जैसे यूट्यूब पे डाल दूंगा या टेलीग्राम पे डाल दूंगा या फिर क्लाउड में स्टोर कर लूंगा, तो वो क्या है मेरा अगर ये डिवाइस खराब भी होता है बट वो डेटा मेरा सुरक्षित रहेगा। दैट इज कॉल्ड बैकअप। समझ में आ गया होगा, उम्मीद करता हूँ आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। 49 में पूछ रहा है जब backup contains a copy of every program data and system file on a, तो इसका सही जवाब हो जाएगा फुल, क्या बोल रहा है, a full backup content copy of every program. Full backup में क्या होगा कि सारा कुछ वो कॉपी कर लेगा। नेक्स्ट है disk cleaner helps to free. Disk cleaner क्या करता है, बाय डिफॉल्ट रहता है ये, विंडोज आप लोग यूज कीजिए तो सर्च टैब में मारिए डिस्क क्लीनर या डिस्क डिफ्रेगमेंटर आ जाएगा। तो पूछ रहा है कि डिस्क क्लीनर क्या काम करता है, तो ये करता है फ्री करने का स्पेस, मतलब कि जो भी कैचे फाइल या टेम्पररी फाइल है उसको रिमूव करता है और स्पेस को क्या करता है, फ्री करता है। तो उसका काम क्या है, किसका, ये डिस्क क्लीनर का काम है। बाय डिफॉल्ट ये रहता है सिस्टम है, अगर विंडोज आप लोग यूज कर रहे हैं तो देख सकते हैं। नेक्स्ट है they can, they can find files that are unnecessary to computer operation और take a considerable amount of space. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डिस्क क्लीनर। नेक्स्ट है which of the following is window utility erase unneeded files. कौन सा विंडो यूटिलिटी अननीडेड फाइल को इरेज कर देता है, तो इसका सही जवाब होगा डिस्क क्लीनअप। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 53, आरबीआई ग्रेड बी में पूछा गया, अच्छा क्वेश्चन होगा ये। टेक्स्ट एडिटर इज है, टेक्स्ट एडिटर क्या है बताना है आपको। तो टेक्स्ट एडिटर क्या है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है which of the following is not related to utility software, तो इसका सही जवाब होगा रेलवे रिजर्वेशन सिस्टम। नेक्स्ट है utility program include, utility program क्या रहता है इसमें, तो इसमें रहता है virus scanning software, backup software, disk defragmenter. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव, सारे सही है। नेक्स्ट है which of the following is an example of utility software, आप बताना है कि कौन सा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, तो इसका सही जवाब होगा ऑल ऑफ द अबव, सारे यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, जैसे टेक्स्ट एडिटर हो गया, बैकअप यूटिलिटी हो गया, कंप्रेशन यूटिलिटी हो गया और डिस्क डिफ्रैगमेंटर हो गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, सॉरी 57, इसमें पूछा गया आपसे which of the following is not related to an application software, इनमें से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, तो आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ऑब्वियस बात है तो सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो ऑपरेटिंग कैसे होगा, बाकी जो बच गया वो आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स है, चलिए फिल करते हैं इसको, तो ये हो जाएगा आपका whole disk encryption is a technology where data is encrypted before storage. Whole disk encryption में क्या होता है कि स्टोर करने से पहले वो डेटा इंक्रिप्ट हो जाएगा, मतलब कि जिनके पास उसका डिसाइफर यानी कि डिक्रिप्ट करने का पावर रहेगा वही खोल सकते हैं। आजकल बहुत सारा PDF भी देखिए लॉक रहता है, तो आप उसमें पासवर्ड डालिएगा तभी खुलेगा। तो यहाँ पे होल डिस्क इंक्रिप्शन के बारे में बोल रहा है, एक टेक्नोलॉजी है जो क्या करेगा, आ, कोई भी डेटा को स्टोर करने से पहले उसको इंक्रिप्ट कर देगा।
और फिर आपस से उस रिट्रीव करने के लिए आपको डिक्रिप्ट करना होगा। और ये एस एस सी सीजीएल 2017 में क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स, इसमें पूछा गया आपसे मीन्स दैट देयर इज, क्या बोल रहा है, means that their source code is not available. तो इसका सही जवाब हो जाएगा,
देखिए अगर देखिए अगर यहाँ पे means that there means that there is available रहता होता बट नॉट है तो यहाँ पे फ्रीवेयर बुक में दिया गया आंसर जो कि
यहाँ पे, यहाँ पे आपका source अवेलेबल रहता तो फ्रीवेयर होता है, नॉट है तो यहाँ पे फ्रीवेयर बुक में दिया गया आंसर जो कि आई थिंक ये गलत है।
तो इस क्वेश्चन को
तो इस क्वेश्चन को हम लोग छोड़ देते हैं अभी, मैं डील कर दूंगा बाद में इसको। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 60 है, इसमें पूछा गया आपसे इन computer टेक्नोलॉजी कैड इंपॉर्टेंट है, नॉर्मल है, पूछा गया बहुत सारे एग्जाम में, इसमें अलावा भी बहुत सारे। कैड तो सिंपल सा ऐसा है, computer एडेड डिजाइन, देखिए कहाँ है computer एडेड डिजाइन, ये आंसर होता है इसका। तो यहाँ पे आपका सॉफ्टवेयर का चैप्टर भी कंप्लीट हो गया। तो उम्मीद करता हूँ ये सेशन आप लोगों को पसंद आया होगा और ये हेल्पफुल है। पसंद नहीं भी आया तो आप बिल्कुल इसको देखिए, आपको एग्जाम में ये हेल्प करेगा आपको आंसर को मतलब नंबर को गेन करने में। तो देख लीजिए एक बार, बहुत ही ढंग से बताया गया है, जहाँ तक जिस क्वेश्चन में कोशिश किया हूँ कि डिटेल करने का वो भी किया हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको तैयारी में मेरा ये योगदान आपको अच्छा लगेगा। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके आप चैनल को सपोर्ट कीजिए। चलिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।